हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है JRFAdda चैनल पे। मैं हूं डॉक्टर प्रियंका गोदारा, जो CSIR NET Life Sciences के लिए JRFAdda की ऐप पे पढ़ाती हूं। सो गाइज़, अगर आप हमें ज्वाइन करना चाहें तो CSIR NET का कंप्लीट कोर्स अवेलेबल है JRFAdda की ऐप पे, जो आप डाउनलोड कर सकते हैं JRFAdda की वेबसाइट पे जाके। यहाँ अभी ज्वाइन करने पे आपको मिल जाएगी ट्वेल्व मंथ्स की validity at an offer price of nineteen thousand nine hundred and ninety nine. यहाँ पे आपको पेपर के एबीसी तीनों पार्ट कम्प्लीटली कवर करवाए जाते हैं। सब्जेक्ट एक्सपर्ट्स के द्वारा आपकी क्लासेस होती हैं। डाउट सेशंस के अंदर आप अपने डाउट पूछ सकते हैं और साथ में आपको पीडीएफ फॉर्म में कंप्लीट नोट्स अवेलेबल हो जाएंगे। सो, अगर आप हमें ज्वाइन करना चाहें तो JRFAdda की वेबसाइट पे जाके JRFAdda app को डाउनलोड करें। डाउनलोड करने के बाद में आपको यहाँ पे अपना स्टडी ग्रुप चूज़ करना है। कोर्स चूज़ करने के बाद आप यहाँ एनरोल करवा सकते हैं और कोर्स को एक्सेस कर सकते हैं। सो गाइज, आज हम जिस बारे में बात करने जा रहे हैं वो है एक वैकेंसी जो अभी अभी आई है आप लोगों के लिए। ओके सो गाइज, हम बात कर रहे हैं कंबाइंड एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज एग्जामिनेशन जो कि CSIR कंडक्ट करवा रहा है। इसका एडवर्टाइजमेंट आया है जिसके अंदर दो वैकेंसीज निकली हैं, जिसके अंदर है assistant section officer और section officer. ये दोनों वैकेंसीज आपकी निकली हैं अभी। ओके सो इसके बारे में और डिटेल से देखते हैं। सो, इसके अंदर जो फॉर्म फिलिंग की लास्ट डेट है वो है आपकी ट्वेल्थ ऑफ जनवरी, मतलब ट्वेल्थ जनवरी से पहले पहले आपको ये फॉर्म भरना है। ओके, और जो एग्ज़ाम की टेंटेटिव डेट बताई जा रही है वो है फरवरी 2024, मतलब फरवरी के मंथ तक एग्ज़ाम होना चाहिए। ऑलराइट, सो यहाँ पे डिटेल्स दे रखी हैं वैकेंसी की। section officer के लिए जो एसेंशियल डिग्री है वो आपको यूनिवर्सिटी की नॉर्मल डिग्री चाहिए। आपकी जो एज लिमिट है वो 33 से क्रॉस नहीं होनी चाहिए। जो आपको पे लेवल मिलने वाला है वो मिलेगा up to one lakh fifty one thousand, okay, starting from this. So ये आपका पे ग्रेड है। और इसके बाद में अगर बात करें assistant section officer की, तो इसके अंदर पे ग्रेड ये दिया हुआ है up to one lakh forty two thousand four hundred. Okay, university degree, यहाँ पे भी यूनिवर्सिटी डिग्री चाहिए। जो एज लिमिट है वो एक्सीड नहीं होनी चाहिए थर्टी थ्री ईयर्स से ज़्यादा। अब अगर वैकेंसीज की बात करें, सो गाइज जो टोटल वैकेंसीज हैं वो आपकी जो है assistant section officer की वो है थ्री हंड्रेड and sixty eight vacancies, जिसके अंदर एस सी एस टी का यहाँ पे ब्रेकअप पूरा दे रखा है। सो टोटल 368 वैकेंसीज यहाँ पे आपके लिए अवेलेबल है। ओके, और अगर हम section officer की बात करें तो section officer के लिए अवेलेबल है 76 वैकेंसीज। ओके, जो कि यहाँ ब्रेकअप दिया हुआ है कि S C S T, O B C, E W S और यू आर के लिए कितनी वैकेंसीज यहाँ पे अवेलेबल हैं आपके लिए।
सो गाइज यहाँ पर एक चीज़ और दी हुई है कि जो आ, कुछ स्पेशल कैंडिडेट्स हैं उनके लिए 19 पोस्ट इन्होंने अलग से रिजर्व करके रखी है। Out of the above mention total post है 444, जिसमें से 19 post are reserved for persons with benchmark disability suffering from not less than 40%, मतलब अबव 40% जिनके अंदर डिसेबिलिटी है और जिसके लिए उनके पास आ, मतलब सफिशिएंट प्रूफ है, डॉक्यूमेंट्स हैं, उनके लिए 19 सीट्स अलग से रिजर्व्ड हैं। नाउ अपर एज लिमिट जो है वो क्या है, 33 इयर्स वहाँ पे हमने देखा था। नाउ यहाँ पे कुछ रिलैक्सेशन है किस किस ग्रुप में, S C S T group के लिए 5 इयर्स का रिलैक्सेशन है, ओबीसी के लिए 3 इयर्स का रिलैक्सेशन है, ठीक है। सो 33 प्लस हम करके देख लेंगे, 33 के ऊपर ये हमें जो अपर एज रिलैक्सेशन है वो दिया गया है। नाउ जो अनरिजर्व्ड फिजिकली हैंडीकैप्ड जो है उनके लिए 10 ईयर्स। नाउ यहाँ फिजिकली हैंडीकैप्ड SC ST के लिए 15 ईयर्स का रिलैक्सेशन है, फिजिकली हैंडीकैप्ड ओबीसी के लिए 13 ईयर्स का रिलैक्सेशन है, एक्स सर्विसमैन के लिए 3 इयर्स का है। उसके बाद में जो लोग CSIR के डिपार्टमेंट के कैंडिडेट्स हैं उनके लिए 5 इयर्स का रिलैक्सेशन है और जो बाकी कैटेगरीज हैं उनके लिए कोई रिलैक्सेशन नहीं है। So now guys coming to the scheme of examination, किस तरह का आप, आपका ये एग्जाम होगा, ठीक है, उसमें कितने क्वेश्चंस आने वाले हैं, सो ये सब चीज़ें हम यहाँ देखेंगे। सो बेसिकली तीन पेपर्स हैं, पेपर 1, 2 एंड 3। सो इसको इन्होंने दो सेक्शंस के अंदर डिवाइड किया है। सो जो फर्स्ट पार्ट है उसमें होंगे ये दो paper, paper 1 and paper 2। So paper 1 किसका है, general awareness and English language and comprehension. जो पेपर है वो टोटल 150 मार्क्स का है और इसके लिए टाइम ड्यूरेशन आपको दिया जाता है 2 आवर्स का, ओके। और यहाँ पे जो पेपर 2 है वो है general intelligence, reasoning and mental ability. ये है 200 मार्क्स का पेपर और इसके लिए आपको दिए जाते हैं 2.5 आवर्स, ओके। सो ये जो दोनों पेपर हैं ये एक साथ में कंडक्ट होंगे और चेक होंगे, ठीक है। इसके बाद में अगर आपका जो मार्क्स है वो सफिशिएंट आता है तो आपको कॉल किया जाता है थर्ड पेपर देने के लिए, ओके। सो सबसे पहले आपको ये दोनों पेपर्स क्लियर करने हैं। सो ये टोटल कितने हो गए, 350 मार्क्स का तो यहीं पे ये पेपर हो गया, पेपर 1 एंड पेपर 2। जो पेपर 3 है वो है इंग्लिश हिंदी का डिस्क्रिप्टिव पेपर। सो जनरली यहाँ कुछ मेंशन किया हुआ नहीं है, बट जनरली क्या है कि जितनी वैकेंसी होती है उससे जनरली 10 टाइम्स यहाँ पे बुलाते हैं। सो 10 टाइम्स कैंडिडेट्स को ही बुलाएंगे थर्ड पेपर के लिए, ओके। थर्ड पेपर इंग्लिश हिंदी का है, डिस्क्रिप्टिव पेपर है और ये है 150 मार्क्स का और इसके लिए टाइम दिया गया है 2 आवर्स का। सो 350 यहाँ और 150 यहाँ, सो 500 मार्क्स का आपका ये पेपर हो गया।
नाउ यहाँ पे इंटरव्यू और सीपीटी ये अलग अलग पोस्ट के लिए अलग है, बाकी ये जो तीनों पेपर हैं दोनों पोस्ट के लिए बिल्कुल सेम है। assistant section officer को भी ये तीनों पेपर देने हैं और section officer की पोस्ट के लिए भी ये तीनों पेपर देने हैं। ओके, इन तीनों पेपर्स के बाद में जो डिफरेंस है वो क्या है दोनों वैकेंसीज के लिए। section officer के लिए 500 मार्क्स के ये तीनों पेपर हो गए, इसके बाद में इन्हें एक इंटरव्यू और देना होगा जो कि कैरी करेगा 100 मार्क्स। सो इनका जो टोटल मेरिट है वो 600 मार्क्स मार्क्स में से निकलेगा, किनका, सेक्शन ऑफिसर्स का। और assistant section officers के लिए कोई इंटरव्यू नहीं है, उनके लिए एक कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट रखा गया है। सो, जो कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट है 100 मार्क्स का यहाँ बताया गया है। assistant section officer के लिए ये कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट है और यहाँ पे सीपीटी जो है क्वालिफाइंग इन नेचर है। ओके, नाउ पेपर वन टू थ्री सभी के लिए कंपलसरी है, मतलब दोनों पोस्ट के लिए कंपलसरी है, तीनों ही एग्जाम देना। पेपर वन एंड टू में जो बच्चे क्वालिफाई करेंगे जिन्हें कॉल किया जाएगा वो पेपर थ्री देंगे। uh, इसके अलावा इन्होंने बताया है कि uh, जो पेपर है वो कैसा होगा, बाइलिंगुअल, हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेजेस में मिलेगा, एक्सेप्ट फॉर दिस कि ये वाला जो पार्ट है इंग्लिश वाला, इंग्लिश लैंग्वेज एंड कॉम्प्रिहेंशन, ये वाला जो पोर्शन है ये इंग्लिश में ही आपको देना है। ओके, बाकी जो तीनों पार्ट हैं उसमें हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेजेस का यूज़ होगा। Now coming to the section officer, so यहाँ पे जिन्होंने मिनिमम थ्रेशोल्ड मार्क्स 350 यहाँ पे एग्रीगेट, जैसे मैंने अभी आपको बताया, पेपर वन और टू जिसने क्वालिफाई कर लिया। अच्छा, पेपर वन और टू जो है वो कैसे हैं, मल्टीपल चॉइस टाइप क्वेश्चंस यहाँ पे हैं। और जो पेपर थ्री है जिसके लिए आपको वन और टू क्वालिफाई करने पे बुलाया जाएगा वो कैसा है, डिस्क्रिप्टिव टाइप पेपर है। ओके, ये दोनों ही पोस्ट के लिए कॉमन है। और जो पेपर थ्री है वो अगेन 150 मार्क्स का होगा और इस तरह से हो गए 500 मार्क्स। सो section officer के लिए जो मेरिट निकलेगी वो निकलेगी आउट ऑफ 600 मार्क्स। ओके, इसके बेसिस पे बच्चों को फाइनली कॉल किया जाएगा। Now coming to the assistant section officer, इसको भी अकॉर्डिंगली पेपर वन और टू पहले क्वालिफाई करना है, तो फिर पेपर थ्री जो है डिस्क्रिप्टिव टाइप होगा उसके लिए आपको कॉल किया जाएगा। सो ये स्टार्टिंग वाला जो फेज़ है पेपर वन टू थ्री ये दोनों ही पोस्ट के लिए कॉमन है, लेकिन यहाँ पे कोई इंटरव्यू नहीं है assistant section officer के लिए। यहाँ पे आपको एक कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट है वो आपको देना होगा जो कि एक सिर्फ क्वालिफाइंग है नेचर के अंदर, और इससे जो मार्क्स होंगे वो फाइनली आपका जो मेरिट निकलेगी उसमें काउंट नहीं होंगे। मतलब कि assistant section officer का जो मेरिट निकलेगा वो निकलेगा आउट ऑफ 500 मार्क्स, और जो section officer के लिए मेरिट निकलेगा वो निकलेगा आउट ऑफ 600 मार्क्स। तो इसमें इसमें तो सिर्फ पेपर वन टू और थ्री के जो मार्क्स हैं उन्हें ऐड किया जाएगा, और इसके अंदर पेपर वन टू थ्री के मार्क्स और प्लस इंटरव्यू के जो मार्क्स हैं वो भी ऐड होंगे फाइनल मार्क्स में। यहाँ पे जो कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट आप दे रहे हैं उसके जो मार्क्स हैं यहाँ पे ऐड नहीं होंगे।
ओके, सो यहाँ पे सिलेबस का ब्रेकअप भी दे रखा है। पेपर वन जो है वो किसका होगा, general awareness and English language and comprehension, 150 marks का होगा। ओके, सो यहाँ पे पूरा डिटेल्ड आपको जो है सिलेबस दे रखा है। History India, history of India, Indian national movement, constitution, current events, ठीक है। इंग्लिश लैंग्वेज के अंदर कॉम्प्रिहेंशन आ जाएगा। Okay, active passive, direct indirect दे रखे हैं, prepositions, synonyms, antonyms, sentence correction, punctuation, idioms, phrases, ये हो गया आपका पेपर वन, ठीक है। इसमें जो जनरल अवेयरनेस है उसको हंड्रेड मार्क्स इन्होंने दिए हुए हैं और जो इंग्लिश लैंग्वेज है उसके लिए फिफ्टी मार्क्स हैं। पेपर टू जो है वो है general intelligence, reasoning and mental ability, जो कि 200 मार्क्स का पेपर है। सो इसके अंदर क्या क्या आ गया आपका, general intelligence, reasoning, arithmetic, numerical ability, general science आएगा, economic and social development, general issues, environmental and ecology, biodiversity and climate change से related questions, ethics, integrity and aptitude, decision making, problem solving, now management principles and practices and national geography. So ये सभी टॉपिक्स यहाँ पे इंक्लूड किए गए हैं और इनका जो है मार्क्स का ब्रेकअप भी यहाँ पे पूरी तरह दिया गया है और ये 200 मार्क्स का पेपर है, पेपर टू। सो पेपर वन और टू को जो क्लियर कर लेगा उन बच्चों को, ये जो दोनों पेपर हैं ये कैसे हैं, ये दोनों हैं एम सी क्यू टाइप और जो पेपर थ्री है वो डिस्क्रिप्टिव टाइप होगा और जो कि 150 मार्क्स का पेपर है। इसके अंदर आपके आएगा ऐसे राइटिंग, प्रिसाइज राइटिंग और लेटर एप्लीकेशन राइटिंग। सो ये आपका 150 मार्क्स का ये पेपर है। ओके, इवैल्यूएशन यहाँ पे होगा, आंसर कीज वगैरह आपको दे दी जाएंगी, सो आप उसमें मैच कर सकते हैं आपके कितने मार्क्स आएंगे। Now order of preference in case of tie, मतलब अगर Uh, कोई बच्चों की बराबर बराबर मार्क्स आ गए हैं तो उस केस में वो प्रेफरेंस किस तरह से चूज़ करेंगे। सो section officer के लिए तो जो बच्चे के हायर मार्क्स हैं पेपर के अंदर, ठीक है ना, वो मेरिट uh, में ज़्यादा uh, मतलब कंसिडर किए जाएंगे। इंटरव्यू मार्क्स अगर किसी के ज़्यादा हैं और पेपर में कम हैं तो उसकी बजाय जिसके पेपर में ज़्यादा मार्क्स हैं और इंटरव्यू में कम है उसको पहले कंसिडर किया जाएगा, ठीक है। जिसकी कम नेगेटिव मार्किंग हुई है उसको पहले कंसिडर किया जाएगा। डेट ऑफ बर्थ जिसकी ज़्यादा है, जो ओल्डर कैंडिडेट्स हैं उनको पहले कंसिडर किया जाएगा। ओके, एसेंशियल डिग्री जिसने पहले ले ली है और या फिर जिसके पास ज़्यादा हायर डिग्रीज हैं उसको पहले कंसिडर किया जाएगा। और उसके बाद में अगर ये सब कुछ ही बराबर है तो अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में जो उनका नाम है उसकी बेसिस पे किया जाता है। सो इसी तरह की कुछ चीज़ें यहाँ पे भी हैं assistant section officer के लिए भी। ओके, सो यहाँ पे क्योंकि इंटरव्यू नहीं है तो यहाँ डायरेक्टली वो नेगेटिव मार्क्स से शुरू करेंगे। जिसकी कम नेगेटिव मार्किंग हुई है, बराबर मार्क्स हैं लेकिन किसी कैंडिडेट की कम नेगेटिव मार्किंग हुई है उसको पहले प्रेफर करेंगे, फिर डेट ऑफ बर्थ वाले को, फिर जिसकी डिग्रीज हैं और फिर alphabetical order. Now examination centre जो पेपर वन और टू है पेपर वन और टू के लिए कितने टोटल नाइनटीन सिटीज़ हैं जिनको, जहाँ पे आपके एग्जामिनेशन सेंटर्स दिए जा रहे हैं। ओके, और पेपर थ्री के लिए ये वाले इलेवन सेंटर्स हैं। और इसके अलावा जो assistant section officer के लिए सीपीटी टेस्ट होने वाला है, कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट, उसके लिए भी यही वाले इलेवन सेंटर्स हैं। ओके, पेपर वन एंड टू के लिए नाइनटीन है और पेपर थ्री के लिए और जो सीपीटी है उसके लिए इलेवन सेंटर्स यहाँ पे दिए गए हैं। So guys this is all information about this examination, ठीक है। और uh, आपको ये जो सारी जानकारी है ये मिल जाएगी इनकी वेबसाइट पे, जो वेबसाइट यहाँ पे दी हुई है, ये देखिए यहाँ पे ये वेबसाइट दिखाई हुई है www.csir.res.in के ऊपर। सो ये वेबसाइट है जहाँ पे आपको ये वाला पीडीएफ मिल जाएगा और आपको twelfth of January last date दिखा रखी है, twelve January twenty twenty four. So accordingly उससे पहले पहले जो भी बच्चे इस फॉर्म को भरना चाहें वो ध्यान रखें डेट को और उस अकॉर्डिंग भर लें। So guys this is all about this session. अगर आप हमें ज्वाइन करना चाहें, अगर आप CSIR NET की प्रिपरेशन करना चाहें तो आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं JRFAdda ऐप पे, और JRFAdda आपको ऐप आपको मिलेगी JRFAdda की वेबसाइट पे, ठीक है। सो JRFAdda की वेबसाइट पे जाएं, ओके, JRFAdda की वेबसाइट पे आपको JRFAdda की ऐप मिल जाएगी, जिसे डाउनलोड करने के बाद आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। So that is all about this session. Thank you so much.